नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। आज है इकतीस दिसंबर और रात के आठ बज रहे हैं और मार्केट ऑफ हो चुका है, तो वीकली ऑफ है। कल सट, कल सैटरडे मंडे को जब मार्केट ओपन होगा तो डेफिनेटली इसमें vguard के अंदर तेज़ी देखने को मिलेगी। आपको तेज़ी की वजह बताऊंगा थोड़ी देर में। अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए vguard के अंदर क्या है, पहले समझते कंपनी के बारे में। तो मैंने इसमें पहले भी कॉल दिया था, अभी दिखाऊंगा आपको थोड़ी देर में। तो समझते प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो vguard के अंदर चल के रहा वो समझते। देखिए vguard कंपनी क्या है, तो बेसिकली होम अप्लायंसेस का जो इनका प्रोडक्शन होता है उसका मैन्युफैक्चर करती है। आप देख सकते हैं ये सारे ये जो प्रोडक्शन है इनका, इस चीज़ का प्रोडक्शन करते हैं होम अप्लायंसेस का। ये डेली नीड डेली नीड और बेसिक जो हमारे घर घरेलू चीज़ों के अंदर जो यूज़ होता है उन सब इलेक्ट्रिक आइटम का ये मैन्युफैक्चर करते हैं। तो मोटा मोटा आपको ओवरव्यू समझ आ चुका है। फ़ैन, इलेक्ट्रिक वायर, केबल, इन सब चीज़ों का काम ये करती है। वोल्टास, इन्वर्टर्स, इन चीज़ों में काम करते हैं। एयर कूलर्स, वाटर और एसीज, ठीक है ना, इन सारे अप्लायंसेस का, होम अप्लायंसेस का जो भी वर्क काम होता है उनका मैन्युफैक्चर ये काम करते हैं vguard. vguard का अच्छा खासा वेंचर है, अच्छा खासा नाम है और vguard के प्रोडक्ट काफ़ी अच्छे होते हैं। अब चलते हैं vguard के अंदर चल क्या रहा है, उससे पहले समझा देखते हैं कि भैया मैंने इसमें एक पहले पहले भी मैंने कॉल दिया था, उसमें जो मैंने टारगेट दिया था उस टाइम पे वो सारे टारगेट हिट हुए थे। तो ये हम अपने यूट्यूब चैनल के पेज पे ही आ गए। देखिए vguard की मैंने कॉल दी थी, यहीं की आपको कॉल दिखेगी, अभी आपको दिखाता हूँ मैं कब दी थी। ये देखिए vguard की कॉल मैंने वन मंथ पहले दी थी, तो इसमें जो मैंने टारगेट दिए थे ढाई सौ तक के टारगेट दिए थे। आप देख सकते हैं इसमें ये टारगेट दिख रहे हैं दो सौ चालीस, दो सौ पैंतालीस, ढाई सौ तक के दिख रहे हैं ना आपको। तो ढाई सौ तक के टारगेट में हिट हुए थे। अब मुझे लगता है फिर से इसमें जो ट्रेंड आ रहा है, जो गिरावट का था, अब से रिवर्सल ट्रेंड आ रहा है, तो डेफिनेटली इसमें बाइंग करके चलना अपन को और अपने कैपिटल को ग्रोथ करना है। तो इनका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, कोची में। कंपनी कब से है, उन्नीस सौ सतहत्तर से है। तो आज ये zero point sixty eight percent की तेज़ी के साथ बंद हुआ है। तो आज ये ओपन होता दो सौ बीस रुपये पचास पैसे पे, हाई मारा दो सौ बाईस पचास पैसे का, लो मारा दो सौ बीस रुपये पचास पैसे का। फिफ्टी टू हाई है दो सौ पचासी का, फिफ्टी टू लो है एक सौ पचासी पचपन पैसे का। पाँच दिन के अंदर अभी तक इसने हमारे को माइनस में zero zero point sixty seven percent return दिए हैं। वन मंथ के अंदर अभी तक इसने आठ परसेंट माइनस में रिटर्न दिया है। सिक्स मंथ के अंदर अभी तक चौदह परसेंट रिटर्न दिए हैं और ईयर टू डेट के अंदर अभी तक ये अठारह परसेंट तेजी के साथ इसने रिटर्न दिया हमारे को। तो अब इसके vguard के अंदर हम देख लेते हैं इसके अंदर। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। तो देखिए Nse की साइड पे आ चुका हूँ। आज इसमें डिलीवरी कितनी उठा ली गई है वो देखते हैं। आज इसमें sixty four point seventy eight percent इसमें डिलीवरी उठा ली गई है। इकतीस दिसंबर के अंदर जो एंड ऑफ the day में जो डिलीवरी उठाई गई है sixty four point seventy eight percent इसमें डिलीवरी उठा ली गई है अभी तक। यानी मंडे को इसमें तेजी देखिए, इसमें वॉल्यूम इसमें देखिए इसमें अभी ऑर्डर लगे हुए हैं दो सौ तेईस ऑर्डर लगे हुए हैं, इसमें क्वांटिटी लगी हुई है एक सौ इक्कीस पैंसठ पैसे पे। देखिए ऑर्डर भी लगे हुए हैं अभी तक। तो डेफिनेट इसमें बाइंग का ऑप्शन खुलेगा तो तेजी देखने को मिलेगी आपको मंडे वाले सेशन के अंदर। अब चलते हैं इसके अंदर, इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न देखते हैं। प्रमोटर की होल्डिंग है छप्पन पॉइंट पाँच पैसे की, एफ I S की होल्डिंग है चौदह पॉइंट उनतीस की, डी I S की होल्डिंग है पंद्रह पॉइंट चौंसठ की और पब्लिक की होल्डिंग है चौदह पॉइंट वन परसेंट की। तो सबसे अच्छा इंडिकेशन दिख रहा है इसके अंदर क्या है, म्यूचुअल फंड ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज करी थी, ये देख सकते हैं आप तेरह पॉइंट चार से बढ़ा के तेरह पॉइंट साढ़े तेरह कर दी थी, ठीक है ना। प्रमोटर ने अपनी इंक्रीज अपनी नहीं बढ़ाई थी ना एफ I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई थी, बस डी I S ने अपनी म्यूचुअल फंड यानी डी I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है तेरह पॉइंट से बढ़ तेरह पॉइंट से बढ़ के म्यूचुअल फंड्स वालों ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई थी, तेरह पॉइंट जीरो चार से बढ़ा के करिए तेरह पॉइंट इक्यावन परसेंट, ये देख सकते हैं आप। तो ये म्यूचुअल फंड ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई, काफ़ी अच्छा प्रमोटर के पास होल्डिंग है, इसके एफ I D I S दोनों के पास होल्डिंग है, पब्लिक के पास होल्डिंग है। अब चलते हैं इसके अंदर चल के ऐसा थोड़ा सा मार्केट कैप समझते हैं इसके बारे में थोड़ा सा, फिर उसके बाद बी vguard क्या है, Nse Bse दोनों पर ट्रेड करता है, इसका मार्केट कैप है नौ हज़ार पाँच सौ इक्यावन करोड़ का मार्केट कैप है, stock P four forty one point seven है, आर ओ सी इसका twenty six point two percent है, R O E return of equity इसका एटीन पॉइंट एटीन परसेंट है, बुक वैल्यू इसकी उनतीस रुपये की है और डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया है zero point fifty four percent का, फेस वैल्यू इसकी एक रुपये की है। इसके अंदर एक इंडिकेशन पॉजिटिव है, कंपनी ऑलमोस्ट अपना कर्जा ऑलमोस्ट अपना कर्जा खत्म करने पे बैठी हुई है, कंपनी ऑलमोस्ट कर्जा कम खत्म होने वाला है, company quarter quarter wise result अच्छी दे रही है। कंपनी ने अपना डिविडेंड पेइंग करने का डिविडेंड पेइंग करने का जो है सर्कल उन्होंने मेंटेन रखा है, जी twenty two point forty six percent dividend maintain रखा है इन्होंने, dividend maintain healthy dividend pay out maintain रखा है इन्होंने अभी तक अपना। अब चलते हैं इसका सितंबर क्वार्टर टू के रिजल्ट की थोड़ी सी बात कर लेते हैं इसके अंदर। तो इसके अंदर क्या है, ये देखिए सितंबर 2021 के अंदर इनका क्वार्टर टू का रिजल्ट आया था। तो दोस्त इनके जो रिजल्ट आया था, रिजल्ट के बारे में मैंने पहले रिव्यू दे, दे चुका हूँ पिछली वीडियो के अंदर आपको, तो अब भी बस मोटा मोटा दिखाता हूँ कि इसका जो क्वार्टर टू का रिजल्ट था, देखिए इनके सेल नौ सौ तीन लाख की थी, क्योंकि लैक्स में इनका सेल दो चौरानवे ऑपरेशन प्रॉफिट था चौरानवे लाख का और नेट प्रॉफिट था उनसठ लाख का और ई पी एस इनका वन पॉइंट थर्टी सेवन। तो जून क्वार्टर के अंदर इनकी सेल थी पाँच सौ इकसठ लाख की, प्रॉफिट था ऑपरेशन प्रॉफिट तिरालीस लाख का, नेट प्रॉफिट था पच्चीस लाख का और ई पी एस इनका जीरो पॉइंट फिफ्टी सेवन। सितंबर के अंदर इनके छः सौ सत्रह लाख की सेल थी और ऑपरेशन प्रॉफिट था चौहत्तर और नेट प्रॉफिट था पचास और ई पी एस इनका एक पॉइंट सत्रह। तो मोटा मोटा आपको समझा दूँ कि सितंबर क्वार्टर टू का रिजल्ट था जो, तो आपको फिगर वाइज में फाइंड आउट करेंगे तो भी इनके सेल में इजाफा देखने वाला, ऑपरेशन प्रॉफिट में इजाफा था, नेट प्रॉफिट में इजाफा था और ईपीएस में भी इजाफा देखने को मिला था। तो बेसिकली आपको कह सकते हैं कि रिजल्ट काफ़ी अच्छा आया था और रिजल्ट के आने के बाद इसमें तेजी और तेजी के बाद फिर से गिरावट हुई। अब समझते हैं इसके अंदर चल क्या रहा उससे पहले थोड़ा Ticker Tape की साइड पर चलते हैं हम लोग। तो Ticker Tape की साइड पर हमारे को देखिए ये इलेक्ट्रिक इक्विपमेंट्स का मैंने बताया था, प्रीफिल्स की कंपनी है। तो एनालाइजर हमें बोले सिक्सटी फाइव परसेंट एनालाइजर हमें बोले इसमें बाय करने के लिए। बाकी इसके अंदर एक न्यूज़ आई थी, V Guard industry board approve merger of Siemens electric, Siemens electric का मर्जर हुआ था, तो उसके बाद से स्टॉक एक परसेंट का अप ट्रेंडिंग में चला गया था, ठीक है ना।
तो ये मर्जर हुआ इनका सिमोन इलेक्ट्रिक के साथ वन वीक पहले। एक न्यूज़ ये चल रही है इसके अंदर, और कुछ न्यूज़ नहीं है, बाकी इंडिकेशन हमारे को सारे अच्छे से दिखा रहे हैं। अब चलते हैं मेन फंडामेंटल पे, इसके चार्ट पे। तो देखिए मैंने इसका डेली चार्ट ओपन करा, ये देखिए यहाँ पे, ये देखिए यहाँ पे जब क्वार्टर टू का रिजल्ट आया था उसके आसपास इसमें तेजी बनी, तो फिर उसके बाद धड़ाक से गिरावट के साथ देख सकते हो किस तरह से तेजी के साथ गिर रहा है शेयर। और देखिए कितने लॉस पर चला गया शेयर, यानी कि अब देख सकते हैं आप मई दो, मई सत्रह, सत्रह मई के इक्कीस के आसपास ट्रेड कर रहा है शेयर इस टाइम पे। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे करेक्टिव हो गया, फिर से अब ट्रेंडिंग दिख रहा है। ये देख सकते हैं किस तरह से ये सर्कल पूरा कवर होकर संगे ये गिरावट है, कितनी बड़ी गिरावट को कवर कर चुका है शेयर, बहुत बड़ी गिरावट हो चुकी है शेयर के अंदर अभी तक। यानी मई दो हज़ार सत्रह, दो हज़ार इक्कीस के अंदर शेयर था मई के अंदर, तो आप देखिए इस, इस लेवल पर शेयर चल रहा है, यानी कि सेवन मंथ्स के लॉस पे शेयर चला गया है, सेवन मंथ्स के लो पे, बहुत अच्छा वो है। और फिर देखिए यहीं पे ये सपोर्ट लेके उठता है, यहीं से देखिए इसी एरिया पे सपोर्ट लेके उठा है, तो आज भी शेयर इसी एरिया पे सपोर्ट लेके उठा है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे सपोर्ट है, देखिए दो जगह सपोर्ट है, जन, जनवरी के अंदर सपोर्ट थी यहाँ पे, फिर मार्च में यहीं पे सपोर्ट लिया शेयर ने, फिर मई में सपोर्ट लिया, फिर अब दोबारा से सपोर्ट यहीं पे ले रहा है दिसंबर में। तो आप देख सकते हैं 220 का जो इसका लेवल है काफ़ी अच्छा लेवल है। तो हमें क्या करना है, 219 218 के स्टॉप लॉस से बाय करके चल सकते हैं आप। स्टॉप लॉस रखना आपको 218 का इसके अंदर, ठीक है ना। देखिए मैंने आपको बता दिया कि शेयर जो है हर बार सपोर्ट लेके चला है, सपोर्ट कब कब लेके चला है शेयर, ये देख सकते हैं आप। शेयर ने यहाँ पे भी सपोर्ट लिया है जनवरी 2020, जनवरी, जनवरी 2021 के अंदर, फिर इन्होंने मार्च में लिया यहाँ पे, अब फिर मई में लिया, अब फिर दिसंबर में ले रहा है। तो इस लेवल पे बार बार आके 220 का लेवल नहीं तोड़ा, फिर से यहाँ से देखिए यहाँ से ब्रेकआउट बना और फिर से ये तेजी की तरफ फिर से आने को तैयार हो गया और आज इसमें तेजी देखने को मिली आपको। तो आज देखते हैं इस चार्ट के अंदर क्या दिखा रहा है। तो ये चार्ट पे आज देखिए एक तरह से इन्वर्टेड हैमर कैंडल जो बनी आज के दिन पे, तो हमारे को क्या करना है, 218 का स्टॉप लॉस से बाय करिए आपको। तो यहाँ से जब पहली गिरावट खत्म करेगा तो यहाँ से जो मेरा पहला टारगेट यहाँ से दिख रहा है, पहला टारगेट है मेरा यहाँ से 225 का, ठीक है ना। 225 का टारगेट लेंगे हम, 230 तक के टारगेट लेके चलेंगे यहाँ से। ये 10 से 15 दिन का टारगेट लेके चल रहा हूँ, क्योंकि पहले भी मैंने 250 तक के टारगेट जब भी हिट हुआ था, तो अब मुझे फिर लगता है ये 250 तक, देखिए यहाँ पे जब मैंने कॉल दिया था तो यहाँ पे जो टारगेट थे मेरे, ये इस कैंडल पर मेरे सारे टारगेट मेरे 250 तक के तो वो हिट, हिट हो गए थे। देखिए मैंने अक्टूबर में कॉल, नवंबर में कॉल दिया था, जब नवंबर में मेरी कॉल भी पूरी हिट हुई थी। तो आप देख सकते हैं फिर से मुझे लगता है यहाँ से आप ट्रेंडिंग फिर से आएगा, जो इसमें ट्रेंड देखने को मिल रहा है आज इन्वर्टेड हैमर जो कैंडल बनी है और 3 टाइम्स शेयर बार इसी लेवल पे आके फिर से आप ट्रेंडिंग दिखाता है, फिर से सपोर्ट लेके फिर से आप ट्रेंडिंग आ जाता है। तो हमारे को 218 के स्टॉप लॉस से बाय करना है। अगर 218 का लेवल तोड़ता है तो इसमें डेफिनेटली और गिरावट देखने को मिलेगी, बट मुझे यहाँ से लगता है ये आप ट्रेंडिंग दिखाएगा। तो आपको क्या करना है, इस लेवल से बाय करना है। तो पहला टारगेट यहाँ से, क्योंकि ये जो कैंडल है, ये जो कैंडल है दो सौ सैंतालीस तक की है, यहाँ से कैंडल देखिए ये 230 पर उठती है कैंडल, तो इस कैंडल पे शेयर ले रहा है सपोर्ट, जैसे इस कैंडल को कवर करेगा तो ये कैंडल हमारी 230 तक की, तो हमारा टारगेट भी 230 तक के है, क्योंकि एक अच्छी खासी गिरावट करके अब शेयर अब ट्रेंडिंग की तरफ जा रहा है फिर से। ये 200 दिन, 150 दिन और 100 दिन और 21 डेज के एवरेज मूव के नीचे ट्रेड कर रहा है, कोई इंडिकेशन नहीं है। बस हम लोग क्या कर रहे हैं, जो पिछली सपोर्ट पे फिर से आप ट्रेंडिंग है उसी सपोर्ट को सपोर्ट मान के फिर से इसमें बाइंग करके बाई करके चलेंगे तो यहाँ से अपने कैपिटल जरूर ग्रोथ करेगी, हमारे को यहाँ से प्रॉफिट जरूर मिलेगा हमारे को। तो हमारा ईपीएस भी देखिए, यहाँ पे देखिए R S S slightly up trending दिखा रहा हूँ यहाँ से, आर एस I thirty six का वो जा चुका है। और देखिए एम एस सी डी में देखिए किस तरह से अप ट्रेंडिंग को शोइंग कर रहा है, देखिए किस तरह से स्लाइटली ग्रीन अप ट्रेंडिंग आ रहा है। तो हमारे को क्या करना है, यहाँ से जो पहला टारगेट बनेगा, मेरा पहला टारगेट बनेगा 225 का, दूसरा टारगेट 230 का, तीसरा टारगेट तीन सौ दो सौ पैंतीस रुपये का। 235 तक के टारगेट को लिए बाय करके चलेंगे हम लोग। तीन टारगेट दे रहा हूँ आपको और तीनों टारगेट 10 से 15 दिन में हिट होंगे डेफिनेटली। जिस तरह से आज मूवमेंट बना है इसके अंदर, जिस तरह से आज वॉल्यूम के साथ ये बाइंग हुई है, आप देख सकते हैं 64% वॉल्यूम के साथ बाइंग हुई इसके अंदर। तो मुझे लगता है इसमें मूवमेंट और तेजी के देखने को मिलेंगे, क्योंकि गिरावट काफ़ी अच्छी गिरावट करके कॉन्सुलेट होकर शेयर करेक्टिव होकर अब आप ट्रेंडिंग की तरफ दिखाएगा। तो हम थोड़ा वीकली चार्ट भी देखते हैं। वीकली चार्ट में जो एक कैंडल बन रही है, ये हैमर जो कैंडल बन रही है इन्वर्टेड हैमर, ये भी तेजी को इंडिकेशन दे सकता है, क्योंकि नीचे लोअर बना है, अपर लेवल पे नहीं बना है, तो ये तेजी का इंडिकेशन हो सकता है। हमारे को क्या करना है, तो हमारे को 235 तक के लेवल ईजिली मिल जाएंगे, क्योंकि जिस तरह से चार्ट पे दिख रहा है, क्योंकि चार्ट बहुत अच्छा करेक्शन के बाद उठ रहा है अब ये। ये देखिए कितने दिनों बाद ये, यानी कि दिसंबर 9 दिसंबर के बाद से ग्रीन कैंडल आज ही बनाई है इसने, वो भी इन्वर्टेड हैमर। तो हमारे को क्या करना है, 218 के स्टॉप लॉस से बाय करिए। पहला टारगेट 225 का, दूसरा टारगेट 230 का, तीसरा टारगेट 235 रुपये का। इन तीन टारगेट के बाय करिए और पेशेंस और होल्ड रखिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.